इसको इस तरह से हम लगातार चलाते रहेंगे ताकि चीनी अच्छे से घुल जाए। हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका cartdue kitchen में। मेरा नाम है मनीषा। आज हम बनाएंगे सेवैयां। इसको बनाना बहुत ही आसान है और खाने में तो ये बहुत ही टेस्टी होती है। जब भी खाना खाने के बाद आपका मीठा खाने का मन हो तो हम इसे 10 मिनट में बनाकर तैयार कर सकते हैं। पंजाब में तो लोग अक्सर खाने के बाद इसे खाना पसंद करते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आज की रेसिपी। लेकिन रेसिपी स्टार्ट करने से पहले मेरी आपसे रिक्वेस्ट है, अगर आप हमारे वीडियो को यूट्यूब पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और अगर आप इसे फेसबुक पर देख रहे हैं तो हमारे पेज को फॉलो करें। तो आप चलिए टाइम न वेस्ट करते हुए शुरू करते हैं सेवैयां बनाना। इसको बनाने के लिए यहाँ पर मैंने एक पैकेट सेवैयां ली है जो कि वजन में लगभग 150 ग्राम है। सबसे पहले इन सेवैयों को हम हाथों से इस तरह से छोटा-छोटा तोड़ लेंगे। ये देखिए, इस तरह से दबाते हुए मैं इसको तोड़ रही हूँ। अगर हम इसको डायरेक्ट कढ़ाई में डालेंगे तो ये सिकने में बहुत ही दिक्कत देते हैं। ये देखिए, इसको मैंने हाथों से तोड़ लिया है। अब हम चलते हैं गैस की तरफ और इसको बनाना शुरू करते हैं। कढ़ाई को मैंने गैस पे रख दिया है। अब इसमें सबसे पहले मैं डालूंगी एक टेबल स्पून घी। आप चाहें तो इसको ऑयल में भी बना सकते हैं, लेकिन घी से इसका टेस्ट और खुशबू दोनों ही बहुत अच्छे आते हैं। हम घी को मेल्ट होने देते हैं। ये देखिए, घी मेल्ट हो गया है। अब मैं इसमें डालूंगी ये जो Seviyan जिसको हमने तोड़ा था। अब हम इसको लगातार चलाते हुए बिल्कुल लो फ्लेम पे अच्छे से सेकेंगे। ये मैंने अनरोस्टेड Seviyan ली है, आप चाहें तो रोस्टेड Seviyan भी ले सकते हैं। गैस की फ्लेम को हम लो रखेंगे और इस तरह से इसको लगातार चलाते हुए हम अच्छे से सेकेंगे। इसको सेकते हुए मुझे लगभग एक मिनट हो गया है। ये थोड़ी-थोड़ी सेक गई हैं, लेकिन अभी इसको हमें और सेकना है और अच्छे से इसको गोल्डन करना है। जब ये सिकने लगेंगी तो इसमें बहुत ही अच्छी खुशबू भी आने लगेगी। ये देखिए, Seviyan अच्छे से भुन गई हैं। अब मैं इसमें डालूंगी थोड़े से काजू। काजू की मैंने बारीक बारीक कतरने काट ली हैं। साथ में डालेंगे थोड़े से बादाम, इसको भी मैंने लंबी लंबी कतरने कट कर ली हैं। और साथ में डालूंगी थोड़ी सी किशमिश। इन सबको भी हम सेवैयों के साथ थोड़ा सा भून लेंगे। काजू, बादाम और किशमिश को भी लगातार चलाते हुए लगभग एक मिनट के लिए मैंने भून लिया है। अब मैं इसमें डालूंगी आधा कप जितना पानी। पानी हमें बहुत ज्यादा नहीं डालना है। इसको अच्छे से मिक्स करेंगे।
और साथ में इसमें डालेंगे आधा कप चीनी। चीनी और सेवइयों को अच्छे से मिलाएंगे। अगर आप मीठा ज़्यादा खाते हैं तो चीनी की मात्रा थोड़ी सी बढ़ा सकते हैं। इसको इस तरह से हम लगातार चलाते रहेंगे ताकि चीनी अच्छे से घुल जाए। ये देखिए, चीनी अच्छे से घुल गई है। अब मैं इसको लगभग दो मिनट के लिए इस तरह से ढक के रख दूंगी। गैस की फ्लेम को हम बिल्कुल लो ही रखेंगे। लगभग दो मिनट हो गए हैं, हम सेवइयों को चेक कर लेते हैं। ये देखिए, ये अच्छे से बनकर तैयार हो गई है। सेवइयों ने घी भी रिलीज कर दिया है। अब मैं लास्ट में इसमें मिलाऊंगी थोड़ा सा इलायची का पाउडर। ये तीन चार इलायची को मैंने बारीक पीस लिया है। अगर आपको इलायची का टेस्ट पसंद नहीं है तो आप इसको स्किप भी कर सकते हैं। अब मैं गैस की फ्लेम को बंद कर दूंगी और इसको बॉल में निकाल लूंगी। सेवइयों को मैंने बॉल में निकाल लिया है। ये देखिए, ये बहुत ही अच्छी और खिली खिली बनी है और खाने में भी बहुत टेस्टी है। बस इसको बनाते समय ध्यान रखिएगा, जब हम इसको सेकते हैं तब गैस की फ्लेम को बिल्कुल लो रखना है और जब हम इसे पानी डालकर कुक करते हैं तब भी हमें लगभग दो तीन मिनट के लिए बिल्कुल लो फ्लेम पे ही पकाना है। होपफुली आपको ये रेसिपी पसंद आई होगी। अगर आपको ये रेसिपी पसंद आई हो तो आप इसे जरूर ट्राई करें और कमेंट बॉक्स में अपने व्यू जरूर शेयर करें। तो चलिए अब मिलते हैं अगली वीडियो में ऐसी ही एक नई रेसिपी के साथ। Thank you.